Kishan darling, sir बहुत दर्द कर रहा है, प्लीज एक काम करोगे?
क्या
नीचे जाकर चंदू से कह आओ कि गर्म पानी ले आए, मुझे गोली खानी है।
चंदू को इस वक्त उठाना ठीक रहेगा?
अरे वो सो कहाँ रही होगी, वो तो अपने पति की यादों में खोई होगी।
लेकिन ठीक है।
बेटी, बेटी, तेरे पति ने सोने के लिए तुझे ये बिस्तर दिया है।
वो वो आज मुझे बिस्तर पे नहीं सोना है बापू।
मैंने अपने बाल धूप में सफेद नहीं किए हैं बेटी। तेरे इस झूठ के पीछे छुपा हुआ दर्द मैं अच्छी तरह देख सकता हूं।
ऐसी बात नहीं है बापू, मैं बहुत सुखी हूँ।
सुखी है तू, कितनी सुखी है, इस फोटो ने मुझे सब कुछ बता दिया है। किशन ने हमसे किस जन्म का बैर निकाला है।
इन्हें मत कोसो बापू, ये बहुत अच्छे आदमी हैं। बाबूजी ने इनकी पसंद नापसंद की बिल्कुल परवाह नहीं की और मुझ जैसी बदसूरत गंवार को इनके सर मढ़ दिया। पता है, मुझसे शादी करने के बाद इनकी जिंदगी नर्क बन गई है।
बेटी, अपने जीते जी मैं तेरी जिंदगी नरक नहीं बनने दूंगा। कल ही मैं तुझे अपने घर ले जाऊंगा। हाँ
बापू, तुम ही कहा करते थे कि बाप के घर से बेटी की डोली जाती है और पति के घर से उसकी अर्थी। मैं यही रहूंगी।
बेटी,
बापू, मैं तुमसे विनती करती हूँ, बाबूजी को कुछ नहीं बताना, नहीं तो इनके मन की शांति और मेरी खुशियां मिट्टी में मिल जाएंगी।
बेटी, अपनी इस टीस को तू खुशी कहती है?
हाँ बापू, हालांकि उन्होंने राधा बहन से शादी कर ली है, लेकिन इन्हें चौबीस घंटे मेरा ख्याल रहता है। मेरी आंख में छोटा सा भी तिनका पड़ जाए तो दुख राधा बहन को होता है। जब ये दोनों मुझे इतना चाहते हैं, मेरी इतनी फिक्र रखते हैं, तो मुझे इससे बढ़कर और कौन सी खुशी हो सकती है। बापू, राधा बहन को कुछ पता नहीं चलना चाहिए, इसलिए इसलिए सूरज निकलने से पहले तुम दोनों यहाँ से चुपचाप चले जाओ।
तेरी जिंदा लाश को देखने के बाद भी मुझे यहां से चुपचाप चले जाने को कह रही है बेटी।
लिखे को कौन मिटा सकता है बापू, naseeb apna apna. आज कम से कम मैं इनके पास तो हूँ, इस घर में शांति तो है। अगर राधा बहन को पता चल गया इनकी जिंदगी दोभर हो जाएगी, और अगर बाबूजी को पता चल गया तो बहुत बड़ा अनर्थ हो सकता है। तुम क्या चाहते हो, विधवा होकर सारी जिंदगी मैं तुम्हारे घर पर रहूं या सुहागन बनकर दोनों घरों की लाज बचाए रखूं? बापू, मैं तुम्हारे हाथ जोड़ती हूँ, सुबह होने से पहले तुम दोनों यहाँ से चले जाओ। मैं मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ बापू, चले जाओ यहाँ से, चले जाओ, चले जाओ।
बेटी, बेटी रोती नहीं बेटी, मेरी बच्ची। भगवान किसी दुश्मन की बेटी की भी ऐसी दुर्दशा न करे। ठीक है बेटी, कल सुबह होने से पहले ही मैं भीम को लेकर यहां से चला जाऊंगा। चलता हूं बेटी, चलता हूं। भीम, इस ग्लास में भी डाल, हम भी पिएंगे।
अरे वाह, <laughs> ये विलायती है, बहुत तेज है।
आज तो तू जहर भी पिलाएगा ना, वो भी हम पी जाएंगे।
<laughs> क्या बात है, नीचे जाने से पहले तो ना कर रहा था, अब क्या हो गया?
<laughs> बिटिया की खुशी देख के पागल हो गया हूं। जो सपने में भी नहीं सोचा था वो अपनी आंखों से देख लिया।
अरे तेरी आंखों में आंसू?
अरे पागल, ये तो खुशी के आंसू हैं।
<laughs> ले पी, ये ले। आ, अरे पानी। अरे वाह, <laughs> ले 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 ले।
और और दे,
<laughs> आ,
और
अरे एक ही दिन की खुशी देख के बेटी की तो गिलास पे गिलास चढ़ाया जा रहा है। अगर एक महीना उसके साथ रह गया फिर क्या करेगा?
अरे एक बोतल तो क्या हम दुकान की दुकान पी जाएंगे। हाँ।
ले।
अरे भीम, एक बात हम भूल ही गए थे, अभी याद आई है।
क्या? हाँ।
वो है ना, ट्रैक्टर की किस्त भरनी है परसों। अगर नहीं भरी गई तो बैंक वाले ट्रैक्टर उठा के ले जाएंगे। चल अभी गांव चलते हैं।
अभी?
हाँ।
अरे किशन को मिले बगैर कैसे जाएंगे?
अरे किशन किशन तीन चार दिन के बाद आएगा, ये बहुत जरूरी काम है, हमारी इज्जत का सवाल है। चलना।
ठीक है भाई, तेरी इज्जत हमारी इज्जत है। किशन कहाँ भागा जा रहा है, फिर कभी उससे मिलने आ जाएंगे। चल गांव चलते हैं, चल आजा आजा आजा।
चल चल, ला हमें दे।
ए जी, इतने परेशान क्यों हो? वो लोग चले गए।
चंदो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई चंदो। समझ में नहीं आ रहा इस उलझन को कैसे सुलझाऊं।
उलझन? कैसी उलझन? आखिर तुमने किया ही क्या है?
ये ये सवाल तुम पूछ रही हो? मैंने तो वो पाप किया है जिसे भगवान भी माफ नहीं कर सकता। चंदो, मैं ये समझता रहा कि तुम मेरे काबिल नहीं हो, क्योंकि मैंने सिर्फ तुम्हारी सूरत देखी। लेकिन आज जाना कि सूरत ही सब कुछ नहीं होती, सीरत ही सब कुछ होती है। और सच पूछो तो मैं ही तुम्हारे काबिल नहीं हूं चंदो। तुमने इतनी तकलीफें सही, इतने दुख झेले और एक उफ तक नहीं की। मुझ जैसे राक्षस को देवता मानती रही, क्यों चंदो, क्यों?
इसलिए कि इसमें गलती तुम्हारी नहीं, मेरे नसीब की है, जो मुझे यहां तक घसीट लाया और तुम्हारी हंसती खेलती दुनिया में जहर घुल गया।
जहर तो मैंने घोला है तुम्हारी जिंदगी में। मैंने तुम्हें वो कोई भी सुख नहीं दिया जो एक पति को देना चाहिए था। आज मैं सबको बता दूंगा कि तुम मेरी पत्नी हो, तभी मैं चैन से मर सकूंगा। चंदो, तुम
नहीं नहीं, ऐसा अशुभ नहीं बोलते जी,
मुझे माफ कर दे चंदो, मैं माफ कर दे। मैं मैं बहुत शर्मिंदा हूं चंदो, मैं बहुत बहुत शर्मिंदा हूं।
रोते नहीं जी, मैं तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं देख सकती। चुप हो जाओ।
उल्टा, नीच, कमीनी, तेरा पति तुझे छोड़कर चले गया या तू अपने पति को छोड़कर चली आई? तू औरत है क्यों? मैं तुझे तेरे पति से मिलाने की कोशिश कर रही थी और तूने तूने मुझसे मेरा ही पति छीन लिया। चुड़ैल, हर शुक्रवार को मंगलसूत्र की पूजा किया करती थी, किस लिए? दूसरों का सुहाग उजाड़ने के लिए? बोल, जवाब दे, बोलती क्यों नहीं? अब तू मेरे घर में एक मिनट नहीं रह सकती। मैं तुझे धक्के मार के बाहर निकाल दूंगी।
राधा, ये क्या कर रही राधा? नहीं नहीं राधा, मेरी बात सुनो राधा, राधा राधा मेरी बात तो सुनो।
छोड़ दे मुझे, छोड़ दे मुझे।
राधा, राधा,
फरामोश, नालायक, कमीनी, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी।
राधा,
निकल जा कमीनी, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी।
राधा,
तेरी इतनी हिम्मत, कमीनी, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगी। नीच, कमीनी, मार डालूंगी मैं तुझे, मार डालूंगी मैं तुझे।
राधा, राधा, मैं कहता हूँ राधा रुक जाओ, मैं कहता हूँ रुक जाओ राधा, राधा होश में आओ, मैं कहता हूँ होश में आओ राधा।
छोड़ दे किशन, वरना खून निकाल दूंगा। छोड़ दे।
इसका कोई गुनाह नहीं है, कोई कसूर नहीं है। इसका कसूरवार मैं हूं, गुनहगार मैं हूं। हाँ, मैं ही इसका खोया हुआ पति हूं।
क्या तुम तुम उसके पति हो?
हाँ हाँ हाँ, मैं ही इसका पति हूं।
धोखेबाज, फरेबी, मक्कार, तुम हमारी जिंदगी से खेलते रहे हो। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी, जिंदा नहीं छोड़ूंगी मैं तुम्हें। दीदी,
ये तुमने क्या कर डाला राधा बहन?
मुझे छोड़ के मत जाओ किशन, मत जाओ।
राधा, राधा, मेरे गुनाहों की सजा खुद को देकर तुमने मेरा गुनाह और भी बड़ा कर दिया राधा, और भी बड़ा कर दिया।
नहीं नहीं किशन, संगम तो दो पवित्र नदियों का ही होता है, तीसरी को तो खोना ही पड़ता है।
नहीं राधा,
मैं अनजाने में तुम दोनों के बीच में आ गई थी, मुझे खोना ही चाहिए किशन।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा।
रोते क्यों हो दीदी? जोड़ी राधा किशन की नहीं, किशन और रुक्मणी की होती है। और और मैं तो राधा हूं ना।
मेरे कसूर के लिए तुमने ये कुर्बानी क्यों दी राधा?
ये कुर्बानी नहीं है किशन, बड़ी बहन के सुख के लिए ये मेरा फर्ज था। इसकी गुनहगार तो मैं हूँ, मैंने इसका पति छीना है। किशन, तुम्हारी पत्नी बनकर मैंने तो कुछ दिनों का सुख पा भी लिया, लेकिन इस बेचारे ने तो दुख ही दुख सहा है। किशन, इसे इतना प्यार देना, इतना प्यार देना कि ये अपने पिछले तमाम दुख भूल जाए। यही मेरी अंतिम इच्छा है, पूरी करोगे ना? दीदी, मैंने तुमसे वादा किया था ना कि एक दिन तुम्हारे पति को तुम्हारे पास जरूर ले आऊंगी।
तेरा पति तेरा देवता है, तेरा पति तेरा देवता है।